दोस्तों 28 जुन 2022 को TTI Enterprise Limited के Board of Directors की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में शेयर सब डिविजन या स्प्लिट की एप्रूवल दे दी गई है ये कमपनी 1981 में स्टैबलिश हुई है और ये कमपनी Non-Banking Financial Company याने की NBFC की तरह से RBI के साथ रजिस्टर्ड है ये कमपनी Traditionally Share and Securities में इन्वेस्ट करती है और इसके साथ साथ ये Short Term and Long Term Basis पर Finance भी प्रवाइड कराती है दोस्तों इस कमपनी का Market Capitalization मात्र 32.9 करोडी है तो ये एक बहुत ही छोटी कमपनी है और ऐसे कमपनी में आपको अपने Portfolio का बहुत थोड़ा हिस्सा ही इन्वेस्ट करना चाहिए क्योंकि ऐसे कमपनी में इन्वेस्टमेंट काफे रिस्की हो जाता है इस शेयर स्प्लिट में कमपनी अपनी शेयर की Face Value को 10 रुपे पर एक्विटी शेयर से घटा कर 2 रुपे पर एक्विटी शेयर करने वाली है यहां कम्पनी ने एक टाइपो एरर किया है अब देखिए यहां कम्पनी ने लिखा है कि फेस वैल्यू को वो एक रूपय करने वाली है यह गलत है यह एक टाइपो ग्राफिकल एरर है तो इस शेर स्प्लिट का रेशियो 5 इस टू 1 या कहले 10 इस टू 2 रखा गया है तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कम्पनी के एक शेर है तो वो एक शेर 5 शेर में स्प्लिट या कनवर्ट हो जाएंगे अगर रिकॉर्ड डेट पर इस company के valuation में कोई change आता है और नहीं shareholders के holding के value में कोई change आता है company share split अपने share की liquidity बढ़ाने के लिए करती है अगर हम लोग इस case को देखे हैं तो इस company का current market price 12.95 पैसे है तो share split के बाद इस share का price 2.69 पैसे हो जाएगा तो ऐसे small investors जो ज़्यादा price होने के कारण इन share में invest नहीं करते थे वो इस share के price में sharp ग्रावट होने के बाद इस share में invest करने में interested हो जाएगे और share की liquidity भी बढ़ जाएगी यहां मैंने इस share का current market price आपको समझाने के लिए उधारन के तौर पर लिया है share split के बाद इस share का price क्या होगा यह share split से पहले की closing के price पर depend करेगा share split से पहले इस company का issued subscribed and paid up share capital में number of equity share दो करूर 54,422 हैं और इन share की face value 10 रुपे पर equity share है share split के बाद इस company के issued, subscribed and paid up share capital में number of equity share 12,722,110 हो जाएंगे और इन share की face value 2 रुपे पर equity share हो जाएगी company ने इस share split की record date fix नहीं की है company को अभी share holders की approval लेनी बाकी है और company ने ये भी बताया है कि share holders की approval के बाद 2-3 महने के अंदर ही इस share split को complete कर दिया जाएगा तो दोस्तों आप इस video को like करें, मेरे channel को subscribe करें इस video को अधिक सेधिक लोगों के साथ share भी करें, बहुत बहुत भन्यवाद